हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं you like electronics. तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरे पास अर्पण कंपनी का एक रेडियो है जिसमें ऑडियो रिसीवर भी लगा हुआ है। तो इसका वायरिंग मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो इसका वायरिंग किस तरीक़ा से होता है वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो मेरे चैनल पर बहुत सारे रेडियो के ऊपर वीडियो बना हुआ है। अगर आप रेडियो के ऊपर और वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ पे आपको रेडियो से कोई भी प्रॉब्लम हो उससे रिलेटेड आपको कुछ वीडियो मिल जाएगी, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि छः पिन वाला यहाँ पे स्विच लगा हुआ है, जो ए, इस साइड रेडियो का साइड करेंगे तो हमारा रेडियो स्टार्ट होगा और USB के साइड करेंगे तो हमारा USB स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ फंक्शन होता है और यहाँ पे ही मेन कनेक्शन समझना ज़रूरी है। और यहाँ पे दोस्तों कुछ वायर लगे हुए हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा वायर किसके लिए जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि यहाँ से हम कनेक्शन को स्टार्ट करते हैं। तो इस बोर्ड में आपको जो दिख रहा है कुछ वायर दोस्तों, ये ऑडियो पैनल लगा हुआ है। तो जैसे कि आप जानते हो कि यहाँ से ऑडियो आउटपुट जो होता है, आउटपुट उसमें दो चैनल होता है, लेफ्ट राइट, ठीक है। लेकिन इसमें से आप कोई एक भी चैनल ले सकते हो, लेफ्ट को ले सकते हो और राइट को ले सकते हो, ठीक है। क्योंकि हम इसमें स्टूडियो ये नहीं होता है, इसमें सिर्फ एक ही चैनल को यूज के लिए आप दोनों में से कोई एक चैनल ले लीजिए। उसके बाद यहाँ पे पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए यहाँ पे पिन लगा हुआ है, उसके लिए यहाँ पे ये वायर लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलरेडी वायर इसमें लगा हुआ है। तो इसका कनेक्शन मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों कि जो ये आप देख पा रहे हो, ये हमारा जो इसमें रेड कलर का आ रहा है, ये रेड कलर का जो हमारा पाँच वोल्ट के लिए है, यहाँ पे लगा हुआ है पाँच वोल्ट के लिए, ठीक है। और ये वाला जो रेड कलर है, इसमें थोड़ा कलर कोई भी दे दिया गया है, लेकिन ये हमारा ब्लैक होना चाहिए। तो आप जानते हो कि इसमें पाँच वोल्ट सप्लाई देने के लिए हमें माइनस प्लस की ज़रूरत होती है। और इसमें जो आप ये वायर मेरे हाथ में देख रहे हो, ये इधर से गया है, तो ये पाँच वोल्ट जहाँ से सप्लाई इसको मिलता है वहाँ का ये जो रेड कलर है ये हमारा प्लस पाँच वोल्ट का हो गया, और इसी में से जो ऑरेंज कलर का स्पीकर में आया हुआ है वो माइनस हो गया, ठीक है। तो रेडियो से रेडियो का एक पिन जो होता है दोस्तों वो माइनस से कनेक्ट होता है, इसीलिए उसका सप्लाई का माइनस स्पीकर पे ही दे दिया गया है। और बाकी जो यहाँ पे ब्लैक वाला वायर दिख रहा है आपको, ये वाला, तो ये वाला जो वायर है दोस्तों वो आपका ऑडियो आउटपुट से जो हमारा लेफ्ट चैनल हो या राइट चैनल हो, वो हमारा ये ब्लैक वाला वायर है, ठीक है। तो ये हो गया इतना।
उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि ये वाला वायर जो हमारा दो आता है, तो इसमें ये पाँच वोल्ट वाला वायर मेन है और ये हमारा लेफ्ट राइट जो चैनल आउटपुट वहाँ से करता है उसका है, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों कि जो हमारा पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए हमारे कार्ड के लिए जो देना होता है उसका कनेक्शन करेंगे। तो ये पाँच वोल्ट का जो मेन वायर है उसका कनेक्शन हम ये जो छः पिन बना हुआ है उसके ऊपर वाले या नीचे वाले, ठीक है, किसी में भी दे देंगे। जो बीच में पिन बना हुआ है तो हम नीचे वाले के बीच में हम इसका कनेक्शन कर देंगे। तो ये मैंने नीचे कर दिया है कनेक्शन जो बीच में है। आप इसको अच्छे से देख लीजिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। ये जो छः पिन वाला स्विच है उसके नीचे वाले में मैंने बीच में दे दिया है, आप ऊपर वाले में भी दे सकते हो, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि जो हमारा ये ऑडियो आउटपुट होता है ऑडियो रिसीवर से, उसका पिन है, ठीक है। तो इस साइड हम देख लेंगे कि हमारा जो स्विच का ऑन होता है वो किस साइड हमारा रेडियो है और किस साइड हमारा यूएसबी, ठीक है। तो इस साइड हमारा यूएसबी है, तो इसका जो ये ब्लैक वाला वायर है जो ऑडियो आउटपुट होता है तो उसका कनेक्शन हम इस वाले पिन में कर देंगे। ये जो तीन पिन बना हुआ है ऊपर वाला उसमें ये हो गया है। आप एक बार अच्छे से देख लीजिए। ये पाँच वोल्ट का जो हमारा वायर आता है इसमें देने के लिए इस कार्ड में, उसका रेड वाला वायर है। और जो इस चैनल का जो हमारा लेफ्ट राइट चैनल हो या राइट चैनल हो, इसमें से मैंने लेकर यहाँ से राइट चैनल को यहाँ पे इस तरीक़ा से ऊपर वाले पिन के साइड वाले में कनेक्शन कर दिया है। उसके बाद क्या करेंगे, एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेंगे और इस स्विच के बीच वाले पिन में इसका हम कनेक्शन करेंगे। इस तरीक़ा से कर लेना है। बाएं साइड में हमारा ब्लैक है जो कि यहाँ से ऑडियो आउटपुट जाता है राइट लेफ्ट या राइट का। तो इस बीच वाले वायर को उठाकर हम इसके इस वॉल्यूम के साइड वाले में दे देंगे, मतलब फर्स्ट वाले पिन में। इस तरीक़े से इसका कनेक्शन कर लेना है। जो होता क्या दोस्तों कि जब ये ब्लैक वाला वायर हमारा जो है यहाँ से ऑडियो आउटपुट होता है तो यहाँ पे इनपुट होता है, और आप जैसा कि जानते हो कि ऑडियो इनपुट अगर पोटेंशियोमीटर में देना है तो, तो सब पहला नंबर पिन पे लगता है। तो यहाँ पे ये इस तरीक़ा से कर लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे ये जो इसका किट है उस पर हम कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे हम तीन वायर का टुकड़ा लेंगे, तो दो वायर को हम एक साथ ग्राउंड करके माइनस वाले में जोड़ देंगे इसको।
यहाँ पे मैंने माइनस वाले में कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे इसमें एक इनपुट होता है और आउटपुट होता है। तो ये हमारा इनपुट है पाँच नंबर पिन इस आईसी के, और यहाँ पे उसके जस्ट बगल में हमारा ये आउटपुट हो जाता है, जो कि हमारा यहाँ से एफएम आउटपुट करता है। तो यहाँ पे इस तरीक़ा से कनेक्ट कर लेना है, आप एक बार फिर से देख लीजिए। और उसके बाद क्या करेंगे कि ये जो दोनों वायर है दोस्तों, ब्लैक वाला जो कि हमारा ग्राउंड है, तो इस दोनों वायर को लेकर हम क्या करेंगे, एक वाले वायर को हम इस पोटेंशियोमीटर के स्विच वाले पिन में देंगे जो कि ऊपर बना होता है, और दूसरा ब्लैक वायर हम इस तीसरे नंबर पिन में दे देंगे जो कि हमारा यहाँ पे ग्राउंड होता है, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे कि ये जो आप पीला वाला वायर देख रहे हो, इस पीले वाले वायर को हम ये जो स्विच यहाँ पे लगा हुआ था ऊपर वाले में कनेक्शन कर देंगे, ठीक है, जिसमें हमारा ऑडियो इनपुट होता है और पोटेंशियोमीटर का यहाँ पे फर्स्ट वाला पिन इसमें कनेक्शन होता है। यहाँ पे इस तरीक़ा से कर देना है कि ये जो पिन बचा हुआ है रेड कलर का, तो उसको हम इस पोटेंशियोमीटर के बीच वाले पिन जो हमारा खाली है उसमें हम लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया है। और दोस्तों ये जो दो वायर आप देख रहे हो, यहाँ पे एक ऑन का जो एलईडी होता है उसका वायर यहाँ यहाँ पे है। तो रेड वाले को क्या करेंगे दोस्तों, ये हमारा प्लस है, तो रेड वाले को हम प्लस के साथ कनेक्शन करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे ये नीचे वाला प्लस है, और इधर से अगर हम पॉइंटिंग करते हैं तो हमारा पांचवा नंबर पिन आता है, उस पर हम इसका कनेक्शन कर देंगे एलईडी का। तो ये हमारा एलईडी का कनेक्शन हो गया है दोस्तों। अब क्या करेंगे, हम दो वायर का टुकड़ा लेंगे और एक को ग्राउंड में जोड़ेंगे। यहाँ पे जब जहाँ पे मैंने ब्लैक वायर को कनेक्ट किया था तो यहाँ पे ग्राउंड है, तो इसका मैं यहाँ पे कनेक्शन कर दूंगा।
और दूसरा यहाँ पे हम कर देंगे जो कि स्पीकर आउटपुट का हमारा यहाँ पे कनेक्शन है। तो अगर आपको इसमें नहीं पता कि आउटपुट का कौन कैपेसिटर है तो इसका वैल्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे चार सौ सत्तर यू एफ सोलह वोल्ट का यहाँ पे लगा हुआ है, फिर सिक्स पॉइंट थ्री का। और ये दोनों वायर क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप ध्यान रखिए, क्योंकि यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि जो हमारा ब्लैक वाला वायर है जो ग्राउंड से आता है उसको हमें इसी पिन के साथ कनेक्ट करना है, क्योंकि ये वाला यहाँ का जो इस किट में जो पाँच वोल्ट का सप्लाई मिलेगा माइनस वाला, हम यहाँ से देंगे, क्योंकि स्पीकर में भी माइनस का सप्लाई आता है एक। तो यहाँ पर वो आप ध्यान रखिए, क्योंकि स्पीकर को कई बार क्या होता है कि उल्टा सीधा भी जोड़कर चला देते हैं, और एक पिन हम स्पीकर के साथ ही जोड़ देते हैं। तो यहाँ पे मैंने दोस्तों आपको बताया कि जो ये स्पीकर का वायर है यहाँ से कनेक्ट कर लिया है मैंने। और उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे चार्जिंग के लिए एक एल ई डी लगा हुआ होता है। तो उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि थोड़ा हम बैक वाले साइड पे नज़र देख लेते हैं। जो यहाँ पे बहुत ही सिंपल तरीका से यहाँ पे एक बैटरी लगाया हुआ रहता है, तो यहाँ पे एक चार्जिंग जैक भी लगाया हुआ रहता है। तो इससे होता क्या है कि इस बैटरी का माइनस और इस बैटरी का माइनस जो ये तीन सेल लगते हैं, तो इसका माइनस प्लस और इसका माइनस प्लस दोनों आपको समांतर क्रम में जोड़ देना है, मतलब पैरेलल में, इसका माइनस और इसका माइनस, ठीक है, और इसका प्लस और इसका प्लस। तो उसी तरीके से इसमें कनेक्ट किया गया है। और जो हमारा पीछे का चार्जिंग जैक बना होता है जो कि इसमें पाँच वोल्ट से आप बैटरी को चार्ज भी कर सकते हो, तो इसको भी आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। जो हमारा चार्जिंग का मेन पाँच वोल्ट का सप्लाई है उसमें हम एक डायोड को ऐड करेंगे जो कि हमारा चार हज़ार सात का वैल्यू होगा। और जो हमारा व्हाइट वाला पट्टी दिख रहा है आपको इस साइड रखना है और ब्लैक वाला को उस साइड रखना है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेंगे और यहाँ पे वायर को हम कनेक्ट कर लेंगे, इसलिए क्योंकि जो हमारा चार्जिंग में लगाएंगे इस रेडियो को तो हमको कुछ तो इंडिकेट मिलना चाहिए। तो बैटरी के बाद नहीं ले, बैटरी के बाद लेना, बैटरी से पहले नहीं लेना है, नहीं तो हमारा जो एल ई डी ग्लो है वो हर वक्त करता रहेगा। तो यहाँ पे इस तरीक़ा से इसमें मैंने वायर को लेकर और जो एक पिन यहाँ पे बचा हुआ है इस एल ई डी का उसमें कनेक्शन कर देंगे। और एक जो पिन बचा हुआ है दोस्तों उसको ग्राउंड हमारा यहाँ से ही मिल चुका है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक और वायर का टुकड़ा लेंगे, जो यहाँ पे हमारा बैटरी का माइनस होता है वहाँ पे एक हम वायर को सोल्ड कर देंगे। और जो वायर बचेगा इसका दूसरा भाग क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारे यहाँ पोटेंशियोमीटर का जो एक पिन है उसमें कनेक्शन कर देंगे यहाँ पे।
और उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों कि ये तो हमारा माइनस का हो चुका है, ये एंटीना का वायर टूटा हुआ है। और उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, हम एक और वायर का टुकड़ा लेंगे जो कि हमारा रेड कलर का होगा, इसमें मेन सप्लाई देने के लिए। तो यहाँ पे एक जो डायोड लगा हुआ है उस पर हम इसको कनेक्शन करेंगे और ये वायर को उठाकर हम सिंपली यहाँ पे लगा देंगे, जो इस पिन का चार नंबर पिन है। यहाँ पे अगर आईसी को यहाँ से अगर पॉइंटिंग करते हैं तो चार नंबर पिन से हमारा जो प्रिंट आता है यहाँ पे आ रहा है, ये प्लस पाँच वोल्ट का यहाँ पे ये हो जाता है। और छोटा सा वायर का टुकड़ा लेंगे और जो यहाँ पे पाँच वोल्ट के लिए हमें सप्लाई देना है इस कार्ड में, तो पाँच यहाँ से हम जो प्लस है, जहाँ मैंने यहाँ पे बैटरी का प्लस वाला वायर जोड़ा था वही प्रिंट यहाँ पे आता है। तो मान लीजिए पाँच वोल्ट बैटरी का जो हमारा सप्लाई है सिक्स पिन वाले स्विच में दे देंगे, जो कि मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर रखा था। तो उसको हम उसी साइड कनेक्ट करेंगे जिस साइड हमारा वो स्विच जाता है, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पे मैं आपको पास से दिखाने की कोशिश करूँगा दोस्तों। जो हम पाँच वोल्ट का सप्लाई लेंगे यहाँ से, तो उसको हम इस पिन में देंगे यहाँ पे। तो इस तरीक़ा से इसका कनेक्शन लगभग Complete हो चुका है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब हम इसको ऑन करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारा इसमें लाइन आ चुका है। और देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो स्विच है वो ब्लैक है, लेकिन आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये हमारा रे, रेडियो स्टार्ट हो गया और ये हमारा लाइनिंग हो गया, मतलब ये हमारा मॉड्यूल का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको स्विच में कनेक्शन आपको सही तरीक़ा से करना है, अगर उल्टा भी हो उल्टा हो जाएगा तो आपका सही से काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ये हमारा रेडियो हो गया, ये हमारा यूएसबी हो गया, ठीक है। और यूएसबी हमारा सप्लाई आ चुका है। तो दोस्तों इस तरीक़ा से आप अपने यूएसबी वाले रेडियो को कनेक्शन कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।